Namaskar doston, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप बहुत बढ़िया से होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको Rheumatoid Arthritis मतलब वात रोग की एक बहुत ही इफ़ेक्टिव homeopathic medicine बताऊंगा और उस मेडिसिन का नाम शुरुआत में ही बता देता हूँ, rhus tox. दोस्तों, rhus tox के बारे में आज मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा कि अगर आपको वात की समस्या है, आर ए फैक्टर पॉजिटिव है आपका, और आपकी हड्डियों में सूजन और दर्द रहता है, जोड़ों में सूजन और दर्द रहता है, तो कैसे आप rhus tox मेडिसिन का उपयोग करें और कब तक यूज़ करें, और साथ ही साथ मैं अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगा कि ये कितनी फ़ायदेमंद दवा है। तो दोस्तों, मैं Drkirtivikram, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, टॉपिक को चालू करने से पहले आप सबसे गुजारिश करता हूं कि प्लीज़ video को लाइक ज़रूर करें और हाँ, चैनल को subscribe ज़रूर करें। दोस्तों, अगर आपने चैनल को subscribe किया है तो इसके फ़ायदे बहुत हैं। सबसे पहले ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोस लगभग हर दिन आते हैं। उसके बाद मैं live भी आता रहता हूँ आपसे youtube पर, आपके जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनके जवाब देने के लिए। और साथ ही साथ आप मुझे ईमेल कर सकते हैं। आप लोग पूछते रहते हैं सर कंसल्टेंसी कैसी है आपकी, क्या करें, कैसे हम आपसे बात करें, तो आप मुझे ईमेल करिए मेरे ईमेल आईडी पर kirtivikramsinghparihar@gmail.com। साथ ही साथ स्क्रीनशॉट लगाना बिल्कुल मत भूलिएगा। स्क्रीनशॉट अगर आप लगाते हैं तो कंसल्टेंसी बिल्कुल फ्री है। आपको कंसल्टेंसी के मैसेज ज़रूर आएगा, लेकिन आपको पे करने की ज़रूरत नहीं है। सभी सब्सक्राइबर्स के लिए बिल्कुल फ्री है। तो subscribe करने के बहुत फ़ायदे हैं ना, प्लीज़ subscribe करें। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं, rhus tox. दोस्तों, rhus tox homeopathy की बेस्ट दवा है दर्द के लिए। अगर कोई भी पेशेंट मेरे पास आता है, उन्हें Rheumatoid Arthritis की प्रॉब्लम होती है, आर ए फैक्टर पॉजिटिव होता है, गठिया और वात है या दर्द की समस्या है, तो उनके लक्षण rhus tox से मिल ही जाते हैं और मोस्टली rhus tox मैं प्रिस्क्राइब कर देता हूं और रिजल्ट्स भी बहुत बढ़िया rhus tox के मिलते हैं। तो rhus tox एक ऐसी दवा है जिसे लेने से आपको दर्द में तुरंत आराम लगता है, खासकर Rheumatoid Arthritis की कंडीशन में, और भी बाकी कंडीशंस में आराम लगता है, लेकिन Rheumatoid Arthritis की कंडीशन में बहुत आराम लगता है। तो कैसे इसे यूज़ करना चाहिए, क्या है इसके सिम्टम्स, पहले ये जान लेते हैं। उसके बाद इसका एक्शन बताऊंगा, कहाँ पर यह असर करती है। उसके बाद मैं इसे लेने का तरीका बताऊंगा कि अगर आपको Rheumatoid Arthritis है तो किस पोटेंसी में कैसे आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और सबसे लास्ट में मैं प्राइस बताऊंगा और अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा। तो पहले चलते हैं सीधा सिम्टम्स की तरफ। तो दोस्तों, rhus tox एक ऐसी दवा है, अगर आपको Rheumatoid Arthritis का दर्द जैसे ही बरसात चालू होती है, जो कि चालू हो गई है, और बरसात होते से ही दर्द बढ़ जाता है, आपको गर्मियों में ज़्यादा दर्द नहीं रहता, जैसे ही बरसात चालू होती है वैसे ही आपका दर्द बढ़ जाता है और ठंडियों में ये दर्द और बढ़ जाता है, तो rhus tox सबसे effective medicine है। सबसे पहले हम बैक से चालू करते हैं। अगर आपके कमर में दर्द है और कमर का दर्द जो है आपको आराम कब कब लगता है ये बता दूं, तो अगर आपको आराम चलने फिरने पर लगता है या अगर आपको आराम लेटने पर और ख़ासकर हार्ड सरफेस पर लेटने पर लगता है, लेकिन आप जब बैठे रहते हैं तो आपको बहुत तेज़ दर्द होता है, यह लक्षण rhus tox के प्रमुख लक्षणों में से एक है। अगर ये लक्षण देखने को मिले और कमर का दर्द आपको बहुत ज़्यादा हो, Rheumatoid Arthritis की प्रॉब्लम आपको बहुत ज़्यादा हो, तो ये मेडिसिन बहुत ही effective medicine हो जाती है दोस्तों। अब कमर से चलते हैं सीधा हाथ पैर की तरफ। तो दर्द बहुत ज़्यादा हो आपके छोटे छोटे जॉइंट्स में और swelling भी हो बहुत ज़्यादा छोटे छोटे जॉइंट्स में, आपके लिगामेंट्स में, आपके टेंडन्स में बहुत ज़्यादा swelling हो जिसके कारण सूजन आ जाती है, और ख़ासकर हाथ में, उंगलियों में और उंगलियों के जॉइंट्स में और रिस्ट में, और साथ ही साथ आपको यहाँ दर्द होता है, कभी आपके घुटने में दर्द होता है और ये दर्द जो है swelling के साथ होता है, सूजन भी आती है और यही होता है Rheumatoid Arthritis में। तो लगभग Rheumatoid Arthritis के सिम्टम्स मिलते हैं rhus tox से। तो सूजन के साथ दर्द हो और दर्द बहुत तेज़ हो, बहुत तेज़ दर्द हो, और कभी-कभी इतना तेज़ दर्द होता है कि वो एरिया रेड हो जाता है, रेडनेस दिखती है, यहाँ पर सूजन आ गई, रेडनेस हो गई और दर्द बहुत ज़्यादा है, पेन बहुत ज़्यादा है, कुल मिला के इन्फ्लामेशन है Rheumatoid Arthritis के कारण। तो बहुत ही effective medicine है rhus tox दोस्तों। आपके पूरे कमर से लेकर यहाँ तक और उसके बाद पीठ से लेकर नीचे तक हर जॉइंट में पेन होता है और यह जो दर्द है स्पेशली जब आप चलते हैं ना तो उतना नहीं होता, लेकिन जब आप बैठे रहते हैं, जब आप आराम करते हैं तो आपका दर्द बढ़ जाता है। ये एक बहुत ही प्रमुख लक्षण है rhus tox का दोस्तों। और साथ ही साथ अगर ठंडी हवा लग जाए या एसी में अगर आप बैठ जाते हैं या ठंडी जगह पर आप हैं और आपका दर्द ठंडी हवा लगने से, ठंडक महसूस होने से उस जॉइंट का पेन बढ़ जाए तो rhus tox बहुत ही बढ़िया दवा है। और जैसा कि मैंने पहले बताया, बरसात से दर्द चालू होता है और ठंडी तक ये बढ़ता जाता है और आपकी प्रॉब्लम बढ़ जाती है, तो rhus tox बहुत ही effective medicine है दोस्तों। तो ये थे इसके प्रमुख लक्षण। मोस्टली ये मेडिसिन अगर एक्शन की बात करें तो जॉइंट्स में असर करती है और जॉइंट्स में ये तीन तरह से असर करती है। पहली बात, एक तो डायरेक्टली जॉइंट्स में असर करती है और जॉइंट्स में जाके swelling को कम करती है, पेन को कम करती है, इन्फ्लामेशन को कम करती है। पहला एक्शन इसका ये होता है। दूसरा एक्शन, ये आपके धीरे धीरे जो ऑटोइम्यून Disease है ना, उसे भी धीरे धीरे ये ठीक करती है। जैसे कि Rheumatoid Arthritis की प्रॉब्लम है तो आर ए फैक्टर, इसे लेने से आर ए फैक्टर धीरे धीरे कम होता है और साथ ही साथ जब आप आर ए फैक्टर कम होता है और जॉइंट में पेन कम होता है तो आपका ई एस आर जो बढ़ा हुआ है वो भी कम होने लगता है और सी आर पी अगर बढ़ा हुआ है वो भी कम होने लगता है। तो rhus tox बहुत ही बढ़िया दवा है। आ, पहली बात, ये जॉइंट्स में डायरेक्टली असर करती है, पेन और स्वेलिंग को ये कम करती है। दूसरा, इसके कारण आपका Rheumatoid Arthritis धीरे धीरे ठीक हो जाता है। और तीसरा और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि आपको ठंड लगने के कारण जो एकदम से दर्द बढ़ जाता है, जैसे कि बरसात होती है एकदम से दर्द बढ़ जाता है, जो आपकी ठंडी तासीर है शरीर की उसे ये ठीक करती है, जिसके कारण जो बरसात में या ठंडी में जो आपकी समस्या बढ़ती है, ठंडी हवा से जो आपकी समस्या बढ़ती है वो ठीक हो जाती है। तो मोस्टली तीन तरह से असर करती है। एक्शन आपको पता चल गया, सिम्टम्स आपको पता चल गए। अब सीधा चलते हैं Rheumatoid Arthritis में कैसे आप इसे यूज़ करें। तो मैं आपको Rheumatoid Arthritis तो बताया हूँ, लेकिन अगर आपको एंकोलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस की भी प्रॉब्लम है तब भी आप rhus tox यूज़ कर सकते हैं। और किसी भी तरह का ऑटोइम्यून Disease है जहाँ पर आपको दर्द और स्वेलिंग हो रही है और ये सब लक्षण मिल रहे हैं जो कि मैंने पहले बताए, तो rhus tox आप यूज़ कर सकते हैं। कैसे यूज़ करें दोस्तों? rhus tox हमेशा जो है वो थोड़ी सी मिडिल पोटेंसी से चालू करना चाहिए और थोड़ी हायर पोटेंसी तक जाना चाहिए, तो अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। तो मैं हमेशा रिकमेंड ये करता हूँ कि rhus tox अगर आपको आर ए फैक्टर है तो 200 सी एच पोटेंसी में यूज़ करें। rhus tox 200 पिक्चर आपको दिख रही है, दो बूंद सुबह सुबह एक बार पिएं, इसे ज़्यादा रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। दिन में एक बार आप पीते रहें पीते रहें। सुबह सुबह खाली पेट दो बूंद आप डायरेक्टली टंग में डालें और इसे पीते रहें। इसे आप लगातार यूज़ करें। आ, मेरे हिसाब से आप 15-20 दिन तक लेंगे आपको फ़ायदा होने लगेगा, फिर आप इसे कंटिन्यू करें। जैसे ही फ़ायदा होने लगे इसका मतलब ये दवा आपके लिए बहुत सूटेबल है, तो फिर आपको कुछ नहीं सोचना है और यही दवा आपको लेते रहना है जब तक आपकी समस्या ठीक ना हो जाए। मेरे हिसाब से अगर आपको फ़ायदा हुआ है पंद्रह दिन में तो लगभग छः से सात महीने में आपको पूरी तरीके से आराम लग जाएगा और फिर आप इसे और कंटिन्यू कर सकते हैं, जिससे आपकी बीमारी ही ठीक हो जाए और आर ए फैक्टर की प्रॉब्लम पूरी तरीके से ठीक हो जाए। तो पहले पंद्रह दिन यूज़ करके देखें, फ़ायदा हो तो कंटिन्यू करें जब तक आपकी प्रॉब्लम पूरी तरीके से ठीक ना हो जाए। बरसात में, ठंडी में हो सकता है इसे दो बार यूज़ करना पड़े आपको। अगर दर्द ज़्यादा है तो दो बार ले लें, अगर दर्द फिर कम है तो फिर एक बार कर दें। तो अगर अभी की बात करें तो अभी तो एक ही बार लेना उचित रहेगा, लेकिन जैसे ही ठंडी आ जाए और अगर आपको दर्द बढ़ जाता है या कभी किसी कारण से दर्द बढ़ जाता है तो इसे दो बार भी ले सकते हैं, सुबह और शाम दो बूंद। बहुत ही effective medicine है rhus tox 200। कभी-कभी कई लोग पूछते हैं सर इसका मदर टिंचर भी यूज़ कर सकते हैं, तो मैं इसका मदर टिंचर यूज़ नहीं करता हूँ। हाँ, मदर टिंचर आप लगा सकते हैं। तो अगर जॉइंट्स में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है तो rhus tox मदर टिंचर को आप उसी जॉइंट में उससे मालिश कर सकते हैं। दो तीन बार आप मालिश करेंगे, खासकर घुटने में दर्द है या कमर में दर्द है तो rhus tox मदर टिंचर लगाएंगे। आप चाहें तो किसी तेल के साथ मिला के भी लगा सकते हैं, जैसे कि सरसों का तेल आप यूज़ कर लीजिए, उसमें थोड़ा मदर टिंचर डाल लीजिए और उसके लगा लीजिए, तो ऐसा कर सकते हैं, या डायरेक्टली भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो मदर टिंचर जो है वो एक्सटर्नली यूज़ करने के लिए है और डाइल्यूशन ही आप इंटरनली यूज़ करें। Rhus tox 200 आप यूज़ करें, बहुत ही बढ़िया इफ़ेक्टिव मेडिसिन है और इसे लगातार यूज़ करने से आपका Rheumatoid Arthritis ठीक हो सकता है। बहुत ही बढ़िया मेडिसिन है दोस्तों, तो ज़रूर इसे एक बार पढ़िएगा और उसके बाद जब सिम्टम्स मिले तो ज़रूर यूज़ करिएगा। विलियम बोरिक की मटेरिया मेडिका में भी पढ़ सकते हैं, घोष मटेरिया मेडिका में पढ़ सकते हैं, एलेंस की नोट में भी पढ़ सकते हैं। काफ़ी बड़ी और काफ़ी विख्यात ये दवा है, आपको हर जगह पढ़ने को मिल जाएगी, हर होम्योपैथिक शॉप में आपको आसानी से मिल जाएगी। अच्छी कंपनी की लीजिएगा, मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा S B L, W S I या डॉक्टर रेकवेग की लीजिएगा। अच्छी कंपनी की यूज़ करिएगा, अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत जल्दी असर करती है और डीप एक्टिंग मेडिसिन है, बीमारी को ठीक कर देती है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये video अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ video के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया तो उसको दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। यहाँ पर एक रेड कलर के subscribe का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। इसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related, disease related videos लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन दी गई तो ज़रूर इस video को शेयर करिएगा। नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। इस video को लाइक शेयर subscribe करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Thank you so much, bye.